Namaskar Dosto, मेरा नाम है संध्या और आप देख रहे हैं Shruti creation biz YouTube channel. दोस्तों, आप अमेज़न पे प्रोडक्ट सेल करते हैं या फिर करने की सोच रहे हैं तो आज के वीडियो का एक सेकेंड भी आपको मिस नहीं करना चाहिए, क्योंकि इस वीडियो में हम अमेज़न के एक ऐसे फीचर के बारे में बात करने वाले हैं जो फीचर अगर आपके प्रोडक्ट के लिए एक्टिवेट हो जाता है तो अमेज़न के प्लेटफॉर्म से प्रोडक्ट के लिए ऑर्डर्स आने लग जाते हैं। तो दोस्तों, उस फीचर का नाम है Amazon Buy Box. अब ये buy box एग्जैक्टली होता क्या है वो मैं आपको बता देती हूँ। मान लीजिए आप अमेज़न पर नया सेलर अकाउंट क्रिएट करते हैं, उसके बाद में कुछ प्रोडक्ट्स को अपलोड करते हैं और अगर आपको अमेज़न की तरफ से buy box ऑप्शन मिल जाता है तो आपके प्रोडक्ट की विजिबिलिटी बढ़ जाती है, आपका प्रोडक्ट सर्च रिजल्ट में आने लग जाता है। मान लीजिए आप कोई लिपस्टिक बेचते हैं जिसका प्राइस है फाइव हंड्रेड रुपीज, तो अगर कोई भी अमेज़न के वेबसाइट पे जाकर सर्च करेगा लिपस्टिक अंडर फाइव हंड्रेड रुपीज तो चांसेस है कि आपका प्रोडक्ट फर्स्ट पेज पे आ जाए। और दोस्तों, आप खुद समझते हैं अगर आपका प्रोडक्ट फर्स्ट पेज पे आ गया तो आपको भर भर के सेल मिलने वाले हैं। वहीं दोस्तों, अगर आपके प्रोडक्ट के लिए आपको buy box नहीं मिलता है तो आपके प्रोडक्ट की विजिबिलिटी कम होती है और साथ ही साथ आपका प्रोडक्ट अमेज़न पे पांचवें छठे या उससे भी पीछे वाले पेज पर लिस्ट होता है। तो अगर आप अमेज़न पे प्रोडक्ट सेल कर रहे हैं या फिर करने की सोच रहे हैं तो आपको कोशिश करनी चाहिए कि आपके प्रोडक्ट के लिए आपको buy box जल्दी से मिल जाए। चलिए दोस्तों, आप देख लेते हैं जिन प्रोडक्ट को buy box नहीं मिलता है वो कैसे दिखते हैं और जिनको मिलता है वो कैसे दिखते हैं। ये आपको बताएंगे Shruti Creation Biz के अमेज़न स्पेशलिस्ट।
देखिए, आप अपने स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हैं, आपको चार प्रोडक्ट दिखाई दे रहे हैं। जो स्टार्टिंग के तीन प्रोडक्ट्स हैं इनके अंदर आप ना तो प्राइस देख पा रहे हैं और ना ही आपको कस्टमर के रिव्यूज दिख रहे हैं। तो ये जो प्रोडक्ट्स हैं इनको buy box नहीं मिला हुआ है, इसकी वजह से इनमें प्राइस भी नहीं दिखाई दे रहा है और साथ ही साथ कस्टमर के रिव्यूज भी नहीं दिखाई दे रहे हैं। और जो चौथा प्रोडक्ट है उसमें आप देख सकते हैं कस्टमर के रिव्यूज भी दिख रहे हैं, पांच रिव्यू हैं और साथ ही साथ प्राइस भी दिख रहा है पांच सौ निन्यानवे रुपया। चलिए दोस्तों, अब देख लेते हैं कि अगर अमेज़न पे कोई ऐसा प्रोडक्ट है जिसको buy box नहीं मिला हुआ है और कस्टमर उस प्रोडक्ट को बाय करना चाहता है तो वो कैसे कर सकता है, वो मैं आपको दिखा देता हूं। यहाँ पे देखिए, जो तीसरा प्रोडक्ट है इसके ऊपर मैं क्लिक कर देता हूं। प्रोडक्ट पे क्लिक करने के बाद में आपके सामने इस तरीके की स्क्रीन ओपन हो जाएगी और आप यहाँ पे देख सकते हैं ना तो आपको ऐड टू कार्ट का ऑप्शन आ रहा है, ना ही आपको प्रोडक्ट का प्राइस पता चल रहा है और साथ ही साथ में यहाँ पे कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं आ रही है। लेकिन दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हैं राइट हैंड साइड में आपको एक बॉक्स दिया गया है जिसमें लिखा हुआ है सी ऑल बाइंग ऑप्शन। तो कस्टमर को वहां पे क्लिक करना होगा। जैसे ही कस्टमर उसके ऊपर क्लिक करेगा उसके सामने एक विंडो पॉपअप होगा जिसके अंदर प्रोडक्ट का प्राइस दिखाई देगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं प्रोडक्ट का प्राइस दिखाई दे रहा है नौ सौ पिचानवे रुपया और यहाँ पे ऐड टू कार्ट का ऑप्शन भी है। तो दोस्तों, अगर आपके प्रोडक्ट को buy box नहीं मिलेगा तो आपके कस्टमर को इतने सारे स्टेप्स फॉलो करने पड़ेंगे आपके प्रोडक्ट को परचेस करने के लिए। तो आप खुद सोचिए, आप अमेज़न की वेबसाइट पे जाते हैं और आपके सामने ऐसा प्रोडक्ट आता है तो क्या आप उसको परचेस करना पसंद करेंगे? बट ऑब्वियसली बात है, आप परचेस करना पसंद नहीं करेंगे। तो दोस्तों, मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि अगर आप अमेज़न पे अपने प्रोडक्ट सेल कर रहे हैं तो आपको जल्दी से जल्दी buy box के लिए एलिजिबल हो जाना चाहिए। चलिए दोस्तों, अब मैं आपको दिखा देता हूं कि जिन प्रोडक्ट्स को buy box मिला हुआ रहता है वो प्रोडक्ट्स कैसे दिखते हैं। अब मैं आपको वो दिखा देता हूं। देखिए दोस्तों, यहाँ पे जो चौथा प्रोडक्ट है उस पर मैं क्लिक कर देता हूं। जैसे ही मैं इसके ऊपर क्लिक करूंगा आप यहाँ पे देख सकते हैं नया पेज ओपन हो चुका है और इसके अंदर आपको सारी इंफॉर्मेशन दिखाई दे रही है, कस्टमर्स के रिव्यूज भी दिखाई दे रहे हैं, प्रोडक्ट का प्राइस भी दिखाई दे रहा है फाइव नाइनटी नाइन रुपीज। इसके अलावा राइट हैंड साइड में आप देख सकते हैं आपको एक बॉक्स दिखाई दे रहा है जिसको बोलते हैं buy box. इसके अंदर आपको एड टू कार्ट का ऑप्शन भी है और बाय now का ऑप्शन भी है। तो दोस्तों इन दोनों में यही डिफरेंस है, अगर आपको buy box नहीं मिला होगा तो आपके प्रोडक्ट में इस तरीके का बॉक्स नहीं दिखाई देगा और साथ ही साथ में आपके प्रोडक्ट जो अमेजॉन के सर्च रिजल्ट में आएंगे वहां पे आपका प्राइस और रिव्यूज भी नहीं दिखाई देगा। तो दोस्तों इस तरीके के प्रोडक्ट को कस्टमर इजीली परचेस कर सकता है क्योंकि उसके पास ऑप्शन दिया गया है एड टू कार्ट का भी और बाय now का भी। लेकिन दोस्तों जिनको buy box नहीं मिला हुआ है उसके अंदर आप देख सकते हैं कि कोई भी ऑप्शन नहीं दिखाई देता। तो इसीलिए मैं आपको एक बार फिर से सजेस्ट करूंगा कि आपको जल्दी से जल्दी अमेजॉन के buy box के लिए एलिजिबल हो जाना चाहिए।
तो दोस्तों आप समझ गए होंगे अगर आपके प्रोडक्ट को buy box मिलता है तो कस्टमर को अमेजोन के वेबसाइट पर किस तरीके से दिखाई देगा और अगर आपके प्रोडक्ट को buy box नहीं मिलता है तो किस तरीके से दिखाई देगा। अब कुछ लोग जानना चाह रहे होंगे कि हम कैसे देख सकते हैं कि हमारे प्रोडक्ट को buy box मिला या नहीं मिला। वो आप देख सकते हैं आपके अमेजोन के बैक एंड पैनल में। चलिए अब देख लेते हैं वो आपको कहाँ पर दिखाई देगा।
देखिए सबसे पहले आपको क्या करना होगा, आपका अमेजॉन का जो सेलर सेंट्रल है उसके अंदर आपको लॉगिन करना होगा। लॉगिन करने के बाद में आपके सामने इस तरह की स्क्रीन आ जाएगी। उसके बाद में दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं लिखा हुआ है buy box विंस। तो यहाँ पर आपको buy box से रिलेटेड इंफॉर्मेशन दिखाई देगी। अगर आप और डिटेल में देखना चाहते हैं तो सिंपली आपको यहाँ पे 90% के ऊपर क्लिक करना है। दोस्तों मैं आपको बता दूं जिस सेलर की इंफॉर्मेशन हम दिखा रहे हैं उसके अकाउंट के लिए 90% है, हो सकता है आपके लिए जीरो हो, जीरो से ज्यादा हो, 100% भी हो सकता है। सिंपली आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद में आप देख सकते हैं आपके सामने एक पॉपअप ओपन हो चुका है और यहाँ पे आपको सारी इंफॉर्मेशन दिखाई दे रही है। आप देख सकते हैं 30 दिन पहले अगर आप देखेंगे तो buy box 0% था और लास्ट दो दिन में 90% हुआ है। अगर आपको डिटेल में देखना है तो आपको सिंपली 90% के ऊपर क्लिक करना होगा। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरीके की स्क्रीन आ जाएगी। आप यहाँ पे देख सकते हैं फीचर्ड ऑप्शन में दिखाई दे रहा है 90%, बट ये रेड मार्क है और नीचे की तरफ है। मतलब दोस्तों हो सकता है इस सेलर को पहले 100% होगा, अभी धीरे धीरे कम हुआ होगा। तो वो आप कहाँ पे देख सकते हैं वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए नीचे की तरफ आपको चार्ट का पूरा ऑप्शन दिया गया है और यहाँ पे फिल्टर बाय का ऑप्शन भी दिया गया है जिसमें आपको अलग अलग ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं, 15 दिन, 30 दिन, 45 दिन, 60 दिन। तो सबसे पहले मैं आपको 15 डेज का दिखा देता हूं। आप यहाँ पे देख सकते हैं 15 डेज का डेटा आपको दिखाई दे रहा है। यहाँ पे पहले 100% था, बाद में 88 हुआ, फिर वापस 100 हुआ, फिर 90 हो गया। इसी प्रकार अगर आप 30 डेज का देखना चाहें तो वो भी आप देख सकते हैं। उसके बाद में 45 डेज का देखना चाहें तो वो भी आप देख सकते हैं और 60 डेज का देखना चाहें तो वो भी आप यहाँ से देख सकते हैं। इसके बाद में दोस्तों ऊपर की तरफ आपको एक और ऑप्शन दिखाई दे रहा है सेल्स कन्वर्जन। आप यहाँ पे देख सकते हैं सेल्स कन्वर्जन इस सेलर का 4% का है। तो आपका सेल्स कन्वर्जन अच्छा होगा तो आपको buy box हमेशा मिलते रहेगा और अगर आपका सेल्स कन्वर्जन कम होते जाएगा तो आपका buy box भी हटते जाएगा। तो दोस्तों आपको कोशिश करनी है कि आपके अमेजॉन के अकाउंट के अंदर आपको हमेशा ऑर्डर्स आते रहे ताकि आपको buy box मिलता रहे।
तो दोस्तों आप समझ गए होंगे कि buy box रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन आप अपने अमेजोन अकाउंट के बैक एंड पैनल में कैसे देख सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं कि हमको buy box एग्जैक्टली मिलता कब है। देखिए buy box मिलने के पीछे कई कारण होते हैं। सबसे पहला, अगर आपका प्राइस आपके कॉम्पिटिटर से कम है तो आपको buy box मिल जाएगा। जैसे फॉर एग्जाम्पल आप कैलकुलेटर बेचते हैं जिसका प्राइस है फाइव हंड्रेड रुपीज और आपके कॉम्पिटिटर ने प्राइस ज्यादा रखा है तो आपको buy box आसानी से मिल जाएगा। अब कुछ लोग सोच रहे होंगे कि अगर हमारा प्राइस कॉम्पिटिटर से ज्यादा है तो क्या हमको buy box नहीं मिलेगा? नहीं दोस्तों, ऐसा नहीं है। अगर आपके प्रोडक्ट के लिए आपको रेगुलर सेल मिल रहा है तो फिर भी आपको buy box मिल जाएगा। तो दोस्तों सेकेंड रीजन यही है कि अगर आपको रेगुलर सेल मिल रहा है तो आपको buy box इजीली मिल जाएगा। तीसरा रीजन, अगर आप अपने प्रोडक्ट को ब्रांड के अंदर लिस्ट करते हैं तो फिर भी आपको buy box आसानी से मिल जाता है। चौथा, अगर आपके प्रोडक्ट की रेटिंग अच्छी है या फिर आपके ब्रांड की रेटिंग अच्छी है तो फिर भी आपको buy box इजीली मिल जाता है। अब दोस्तों अगर आप में से कोई सोच रहा है कि buy box तो आसानी से मिल सकता है, प्रोडक्ट ही तो सेल करना है, हम एड चला करके प्रोडक्ट सेल कर सकते हैं, उसके बाद हमको buy box इजीली मिल जाएगा और उसके बाद में अमेज़न की तरफ से बहुत सारे ऑर्डर्स मिलेंगे। लेकिन दोस्तों मैं आपको बता दूं ऐसा नहीं होगा, क्योंकि आपके प्रोडक्ट के लिए अगर आपको buy box नहीं मिला है तो आप अमेज़न पर उस प्रोडक्ट के लिए कैंपेन रन नहीं कर सकते हैं। चलिए दोस्तों हम एग्जाम्पल के साथ समझ लेते हैं जिन प्रोडक्ट के लिए आपको buy box मिला है वो कैसे दिखेंगे और जिनके लिए नहीं मिला है वो कैसे दिखेंगे।
दोस्तों आपके जिस प्रोडक्ट को buy box ऑप्शन नहीं मिला होगा तो उस प्रोडक्ट के लिए आप कैंपेन सेट नहीं कर सकते, मतलब एडवर्टाइजमेंट नहीं कर सकते। मैं आपको यहाँ पे लाइव एग्जांपल दिखा देता हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ पे हम नया कैंपेन सेट कर रहे हैं, क्रिएट कैंपेन यहाँ पे लिखा हुआ है। नीचे आप देख सकते हैं कैंपेन का नाम सेट करना होता है, स्टार्ट डेट और एंड डेट सिलेक्ट करनी पड़ती है, उसके बाद में डेली बजट एंटर करना पड़ता है और टारगेटिंग सिलेक्ट करनी पड़ती है, ऑटोमेटिक टारगेटिंग करनी है कि मैनुअल टारगेटिंग करनी है। उसके बाद में कैंपेन के लिए बिडिंग स्ट्रेटेजी भी सिलेक्ट करनी पड़ती है। यहाँ पे देखिए तीन ऑप्शंस दिए गए हैं। उसके बाद में दोस्तों क्रिएट एन एड ग्रुप का ऑप्शन रहता है जिसके अंदर आप एड ग्रुप क्रिएट कर सकते हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं प्रोडक्ट के ऑप्शन आपको आ चुके हैं। यहाँ पे आप मल्टीपल प्रोडक्ट्स देख सकते हैं। प्रोडक्ट के बाजू में ऐड का ऑप्शन दिया गया है, सिंपली आप इस पे क्लिक करके प्रोडक्ट को ऐड कर सकते हैं। लेकिन जिन प्रोडक्ट के लिए आपको buy box नहीं मिला होगा वहां पर आपको ऐड का ऑप्शन नहीं दिखाई देगा। ऐड की जगह पे क्या ऑप्शन दिखाई देगा वो मैं आपको बता देता हूँ। ऐड की जगह पे आपको इनएलिजिबल दिखाई देगा। देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे कोई ना कोई प्रोडक्ट होगा। आप देख सकते हैं ये प्रोडक्ट यहाँ पे इनएलिजिबल है और बाकी के जो प्रोडक्ट्स हैं वो एलिजिबल है, उनके लिए आप एडवर्टाइजमेंट रन कर सकते हैं। तो मान लीजिए आपको किसी पर्टिकुलर प्रोडक्ट के ऊपर एड रन करना है तो आपको सिंपली ऐड के ऊपर क्लिक करना है। वो बाजू के राइट हैंड साइड में जो ऑप्शन दिया है वहां पे ऐड हो जाएगा। आप मल्टीपल प्रोडक्ट्स को भी ऐड कर सकते हैं।
वैसे दोस्तों मैं आपको बता दूं, अगर आप Shruti Creation Biz के साथ जुड़कर अमेज़न पर प्रोडक्ट सेल करने की जर्नी शुरू करते हैं तो Shruti Creation Biz make sure करती है कि आपको जल्दी से जल्दी buy box मिल जाए और आपके अमेज़न के अकाउंट पर आपको ज्यादा से ज्यादा ऑर्डर्स आए। तो दोस्तों अगर आप अमेज़न पर प्रोडक्ट सेल करके पैसे कमाने की सोच रहे हैं तो आपको Shruti Creation Biz के साथ जुड़कर काम शुरू करना चाहिए। Shruti Creation Biz आपके ब्रांड के नाम से आपको अमेज़न पे अकाउंट क्रिएट करके देती है और अमेज़न पे अकाउंट क्रिएट करने के लिए आपको जिन भी डॉक्यूमेंट्स की जरूरत होगी वो आपको दिलाने में हेल्प करती है। जैसे आपके पास जीएसटी नंबर नहीं होता है तो आपको जीएसटी रजिस्ट्रेशन में हेल्प करती है और आपको 500 से भी ज्यादा प्रोडक्ट्स प्रोवाइड करती है जिसमें आप अपना प्रॉफिट मार्जिन ऐड करके बेच सकते हैं। और इन सारी सर्विसेज के लिए आपसे चार्ज करती है सिर्फ तीन हजार रुपए पूरे साल के लिए। इसके अलावा दोस्तों, अगर पूरे साल भर के अंदर आपको तीन हजार का भी प्रॉफिट नहीं होता है तो आपको आपके तीन हजार रुपए वापस दे दिए जाते हैं, ये आपको रिटर्न में मिलता है। तो अगर आप Shruti Creation Biz के साथ जुड़कर अपने अमेज़न की जर्नी शुरू करना चाहते हैं तो आज ही कांटेक्ट करें इस नंबर पर जो आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। इसके अलावा अगर ये नंबर बिजी आता है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको google form का लिंक मिल जाएगा, उसमें आप डिटेल्स भर सकते हैं, आपको हमारी टीम की तरफ से कॉल आ जाएगा और आगे की जानकारी दे दी जाएगी। इसके अलावा दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि हम किसी पर्टिकुलर टॉपिक पे वीडियो बनाएं तो आप हमें कमेंट बॉक्स पे लिख के बता सकते हैं, हम उस पर वीडियो जरूर बनाएंगे। उम्मीद है दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आया तो आप वीडियो को अभी का भी लाइक कर दीजिए। अगर आपके मन में कोई भी डाउट है तो कमेंट बॉक्स पे लिख के बताइए, हम उसका जवाब जरूर देंगे। अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। उसके बाद में जो बेल आइकन है उसको भी दबा दीजिए, ऑल नोटिफिकेशन सेट कर लीजिए, ताकि जब भी हम कोई नया वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। Thank you दोस्तों।